अगर आप 3d geometry का ये फंडा समझ गए, ये फंडामेंटल अगर आपको समझ में आ गया 3d geometry का, तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि कभी भी लाइफ में कोई दिक्कत नहीं होगा। इससे रिलेटेड जितने भी चैप्टर हैं, चाहे वो वेक्टर हो चाहे वो प्लेन हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आप इसको समझ जाओगे तो, ठीक है। क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट को मैंने देखा है कि जब भी बात आती है 3d geometry का, और मैं बोलता हूँ कि एक पॉइंट को इमेजिन करो, मतलब विजुअलाइज करो कि वो पॉइंट इस जगह पे है जिसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ है 3 4 5 या फिर माइनस थ्री टू सेवन, तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, वो समझ आते हैं कि अच्छा एक पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ है 3 5 2, तो एक्स का वैल्यू 3 है, वाई का वैल्यू 5 है और जेड का वैल्यू 2 है। ये बात उनको समझ में आ गया कि वो पहला वैल्यू एक्स है, दूसरा वैल्यू वाई है और तीसरा वैल्यू जेड है, ये बात समझ में आता है उनको। और फिर क्या करते हैं, उन, उनको लेकर के वो प्रॉब्लम सॉल्व भी कर लेते हैं, मतलब क्वेश्चन जो दिया जाता है वो बना भी लेते हैं। बट अगर थोड़ा भी लैंग्वेज अप एंड डाउन कर दिया ना तो फिर बच्चे फंस जाते हैं। कारण, कारण ये कि वो विजुअलाइज नहीं कर पाते हैं। और 3d geometry में मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप कॉम्पिटेटिव लेवल का क्वेश्चन बनाना चाहते हो तो आपका विजुअलाइजेशन पावर जो होता है वो बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, राइट। आप विजुअलाइज कर पाओ चीजों की, हाँ वो एक पॉइंट है जो यहाँ पे लाई कर रहा है, मैटर समझ आ रहा है क्या? तो ये चीज विजुअलाइज नहीं कर पाते। बहुत सारे बच्चे ना रूम को लेकर के समझने का कोशिश करते हैं, बट मैं आपको बता दूं कि सारी चीजें पॉसिबल नहीं है रूम में समझना। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं आप समझ जाओगे अभी थोड़ी देर में, ठीक है। देखो इस प्रॉब्लम को मैंने सॉल्व करा है और आपके लिए मैंने एक 3d figure मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है। अभी इसको अगर आप ध्यान से समझ गए ना, पूरा लास्ट अगर पैसेंस के साथ देखते हो, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि कोई भी ऐसा चीज नहीं होगा जो आपको समझ में नहीं आएगा। 110% आपको समझ में आएगा, बस शर्त है आपको पैसेंस के साथ पूरा एंड तक देखना है, ठीक है। अभी देखो क्या करना है, आपको मैं एक बात बता रहा हूँ, मैं जितनी चीज समझाते जाऊंगा उतना चीज को आप प्यार से समझो, ठीक है। सबसे पहली बात, आपको क्या करना है, अभी यहाँ पे सारी चीजें डिलीट कर देना है, माइंड से डिलीट कर लो कि यहाँ पे कुछ भी नहीं है, राइट। आप बस एक चीज दिमाग में रखो कि एक प्लेन है आपके पास, ये जो पर्पल कलर वाला प्लेन दिख रहा है ना आपको, ये पर्पल कलर वाला प्लेन आपको दिख रहा है ना, ये बस आप एक मान के चलो कि आपके पास एक प्लेन कुछ इस प्रकार से आपने सीधा सीधा ऐसे रख दिया है। जैसे कि मैं एक बुक ले लेता हूं और देखो मैंने इस तरीके से रख दिया, ओके, एक प्लेन है, आप देख पा रहे हो क्या, ये एक प्लेन है, इस तरीके से मैंने रख दिया है। उसके बाद आपको ये ग्रीन वाला दिख रहा है ना, देखो वहां पे ये जो ग्रीन वाला दिख रहा है, ये ग्रीन वाला दिख रहा है ना, बस उसको देखो, बस आपके पास अभी एक इमेज नहीं ये करो, और ग्रीन वाला जो है एक सीधा सीधा वो इस तरीके से यहाँ पे क्या कर दिया गया, डाल दिया गया यहाँ से बीचों बीच, राइट। मैंने कहा एकदम बीचों बीच यहाँ से क्या कर देना है, यहाँ से एकदम बीचों बीच ये पार से इधर ऊपर से नीचे की ओर आना चाहिए, वैसे क्या कर दिया, पूरा पूरा डाल दिया गया, देखो यहाँ पे इंसर्ट कर दिया गया, ये बात समझ में आ रहा है। अभी आपको देखो ये एक पर्पल वाला दिख रहा है और ग्रीन वाला को सीधा ऊपर से नीचे की ओर यहाँ पे बीचों बीच एकदम परपेंडिकुलर 90 डिग्री में डाल दिया गया है, क्लियर है। तो दो हो गया, एक सीधा ऐसे और एक यहाँ से, मतलब एक यहाँ से ऐसे डाल दिया गया, क्लियर है। और एक चीज और इस तरीके से डाल दिया गया सीधा सीधा, देखो ये, ये जो पिंक वाला दिख रहा है, दिख रहा है, तो तीन प्लेन को परपेंडिकुलर वे में क्या कर दिया गया, यहाँ पे इंसर्ट करा हुआ है कुछ इस प्रकार से। आप ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर आप ऐसा करते हो, अगर आप ऐसा करते हो तो आपको यहाँ पे तीन लाइन दिखाई देंगे। कौन कौन सा लाइन, देखो ध्यान से, पहले तो ये एक सेंटर दिखेगा, एक पॉइंट दिखेगा जहां पे तीनों प्लेन जो है ना इंटरसेक्ट कर रहा होगा, मतलब मिल रहा होगा। देखो यहाँ पे ये, ये वाला जहां पे मेरा, आप, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि ये पॉइंटर आप देख पा रहे होगे, ठीक है, ये जो चीज आपको दिख रहा है कर्सर टाइप का चीज ये है ना, तो यहाँ पे ये पॉइंट तीनों जो है, तीनों प्लेन यहाँ पे टच कर रहे हैं, ये बात तो सच है, ओके, चलो ठीक है।
अब यहाँ से ना आपको तीन लाइन दिखेंगे, एक लाइन ये, बस लाइन को देखो, अब प्लेन को भूल जाओ, ये लाइन आपको दिख रहा है, एक एक लाइन दिखा, ठीक है। उसके बाद एक लाइन इधर भी दिख रहा होगा, दिख रहा है दो लाइन। उसके बाद एक लाइन यहां से ऊपर से नीचे की ओर, ये तीसरा लाइन भी आपको दिख रहा होगा। ओके, ये बात आपको समझ में आ गया, तीन लाइन है यहाँ पे। अब यहाँ पे देखो कितने क्वाड्रेंट बन रहे हैं, कितने क्वाड्रेंट बन रहे हैं। और अगर मैं बोलूं सिंपली रूम, तो आपको बताना है यहाँ पे कितने रूम बन रहे हैं। देखो पहले ऊपर में चार, एक दो तीन चार, और फिर चार यहाँ पे नीचे। आप देख पा रहे हो क्या? देखो यहाँ पे नीचे चार है, दिख रहे हो आप? देखो मैंने इसलिए थ्री डी में ड्रॉ करा हुआ है, राइट। तो चार ऊपर में और चार नीचे, तो टोटल यहाँ पे कितने क्वाड्रेंट बनते हैं? आठ क्वाड्रेंट यहाँ पे बनते हैं। सो यहाँ पे आप आठ क्वाड्रेंट देख पा रहे हो। ओके फाइन, बहुत बढ़िया। अब देखो बात कर लेते हैं, ये जो चीज है जरा ध्यान से देखना, ठीक है। ये जो चीज है ना, ये हम एक्स एक्सिस बोल रहे हैं, ये लाइन को, ठीक। और ये जो लाइन इधर से आया हुआ है, ये ये पार से वो बार पीछे भी गया हुआ है, देखो मैं पीछे भी लेके जाता हूँ, हाँ देख लो आप, ठीक है। तो ये आपका वाई है, ये आपका एक्स एक्सिस, ये आपका कहलाता है वाई एक्सिस, और ये जो ऊपर से नीचे की ओर गया ना, इसको बोलते हैं Z axis, X Y Z. समझ में आ रहा है क्या? समझ में आ रहा है क्या? हाँ, चीजें इस तरीके से हैं। अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ, ये जो कॉपी वगैरह आप बनाते हो ना, वो जो कॉपी में आप बनाते हो, आप क्या करते हो, सिर्फ इसको बनाते हो, ध्यान से देखना इसको, ये आप वाई बोलते हो, ये आप एक्स बोलते हो, और ये आप जेड बोलते हो। देखो ना, देखो यहाँ पे, देखो मैं आपको बना के यहाँ पे दिखा रहा हूँ, देखो यहाँ पे, ये देखो, ये जेड और ये एक्स और ये वाई। आप ऐसे बनाते हो कि नहीं, पहले मेरे को ये बताओ, आप ऐसे बनाते हो ना? तो ये चीज एग्जैक्टली आप इसको बना रहे हो, ये बात समझ में क्या? ये चीज आप एग्जैक्टली इसको बना रहे हो, राइट। अब यहाँ पे मैं आगे बढ़ता हूँ, ध्यान से सुनना। तो ये बात आपको समझ आ गया, वो लाइन बस आपको देखना है अभी, है ना। तो एक्स वाई जेड एक्सिस आपको यहाँ पे दिख रहा है क्लियर कट में, ठीक है। अब अगर मान लो, ध्यान से सुनना, अब अगर मान लो मैंने कहा कि अगर ये चीजें इस तरीके से हैं, ठीक है, तो यहाँ पे अगर y का वैल्यू इधर लेंगे तो प्लस में लेंगे तो इधर क्या होगा, माइनस में। अगर z का वैल्यू, ये z का वैल्यू अगर ऊपर में प्लस लेते हैं तो नीचे क्या होगा, माइनस में। बात समझ आ रहा है क्या? यहाँ पे अगर हम x का वैल्यू बात करें तो अगर हम इधर प्लस में लेते हैं तो इधर क्या होगा, माइनस में। मतलब मेरे कहने का मतलब इतना है कि आप इसमें प्लस माइनस समझ पा रहे होगे, ठीक है। देखो ये वैल्यू हम इधर आगे की ओर ले रहे हैं प्लस में, पीछे की ओर ले रहे हैं माइनस में, ठीक है। इधर x का वैल्यू प्लस में, इधर ले रहे हैं माइनस में। ये z का वैल्यू ऊपर में प्लस और नीचे माइनस। तो अगर मैं बात करूं, देखो ये चीज को ना मैंने इधर नहीं ड्रॉ करा हुआ है, ठीक है, बट आप समझ सकते हो फिर भी। तो अगर मैं बोलूं कि इस क्वाड्रेंट में ये जो एरिया दिख रहा है, ये एरिया में अगर दिख रहा है तो x का वैल्यू क्या होगा, यहाँ पे प्लस होगा, y का वैल्यू क्या होगा, यहाँ पे प्लस होगा, और z का वैल्यू भी इधर क्या होगा, प्लस ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सारे प्लस है। अगर मैं बात करूं इसमें, इसमें, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, देखो x का वैल्यू जो है माइनस में, y का वैल्यू प्लस में, और z का वैल्यू क्या होगा, प्लस में। ओके फाइन, बहुत बढ़िया।
अभी ये बात आपको समझना है यहाँ पे कि मान लो एक पॉइंट, एक पॉइंट यहाँ पे लाई कर रहा है, देखो एग्जैक्टली इस जगह पे अगर एक पॉइंट यहाँ पे लाई कर रहा है, कहीं पे भी ऐसा हो रहा होगा बेसिकली, ठीक है। तो एक पॉइंट अगर यहाँ पे आ रहा है तो ये पॉइंट का मतलब क्या है, ये पॉइंट का मतलब है यहाँ पे तीन वैल्यू होंगे, एक्स वाई जेड। ये वैल्यू जो एक्स का है ना, ये जो वैल्यू एक्स का है बेसिकली क्या है, ये एग्जैक्टली ये, ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है ना, और ये डिस्टेंस बराबर है किसके, यहाँ से यहाँ तक का। देखो ना ये एक्स एक्सिस है ना, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा वही तो है। देखो बात को समझो मैं जो बोल रहा हूँ, ठीक है, मैं थोड़ा सा ऊपर से दिखाऊं क्या इसको, हाँ देखो यहाँ से यहाँ तक ये जो है ये एक्स का वैल्यू है, ठीक है, और ये डिस्टेंस जितना होगा वही डिस्टेंस तो यहाँ से यहाँ तक होगा। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो, अच्छा नाम मैं आपको बताना भूल गया, तो आप जरा देखो, हाँ ये नाम क्या होगा सुनो। अगर आप देखोगे तो ये आपका वाई है, ये आपका क्या है, वाई है। इस प्लेन पे देखो ये पर्पल वाला, ये आपका वाई एक्सिस है और ये क्या है, एक्स एक्सिस। कौन सा दो एक्सिस इस प्लेन पे आ रहा है, एक एक्स एक्सिस और एक वाई एक्सिस आ रहा है, तो इसको बोलेंगे एक्स वाई प्लेन। हाँ अगर ये ग्रीन वाला बोले, अगर ये ग्रीन वाला बोले तो इस पे कौन कौन सा दो एक्सिस आ रहा है, एक जेड आ रहा है और एक एक्स आ रहा है। देखो ना एक्स और जेड ही तो आ रहा है इस पे, इस प्लेन पे दो कौन सा आ रहा है, एक्स और जेड, तो इसको क्या बोलेंगे, एक्स जेड प्लेन। अगर हम बात करें इस पे, अगर हम बात करें इस पे, ये पिंक वाला, तो पिंक वाला पे कौन कौन सा दो, आ, दो एक्सिस आ रहे हैं, इस प्लेन पे कौन कौन सा दो एक्सिस आ रहे हैं, तो एक जेड ड्रॉ हो रहा है और एक वाई, तो इसलिए इसको क्या बोलेंगे, वाई जेड प्लेन। बात समझ आ रहा है क्या? तो ये जो पिंक वाला है ये वाई जेड प्लेन है, ये जो ग्रीन वाला है ये आपका क्या है, एक्स जेड प्लेन है, और ये है एक्स वाई प्लेन, ये जो नीचे वाला आपको दिख रहा है। क्लियर है? तो मैं ये कह रहा था कि यहाँ पे ये पॉइंट का अगर पोजीशन आपको बताना है तो जैसे आप बोलते हो ना एक्स वाई जेड का वैल्यू, तो पहला वैल्यू जो आप एक्स बोल रहे हो बेसिकली वो बोल रहे हो एक्स, ये जो वाई जेड प्लेन है, वाई जेड प्लेन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस आप बता रहे हो। देखो ना ये आप क्या कर रहे हो, परपेंडिकुलर डिस्टेंस बता रहे हो। देखो बात समझ रहा है, यहां से यहां तक का डिस्टेंस, यहां से यहां तक का डिस्टेंस, और ये डिस्टेंस एग्जैक्टली इक्वल है इसके। ये एक्स एक्सिस में अगर रीडिंग रहता ना, यहाँ पे जीरो रहता, one two three four five six seven eight nine, तो यहाँ नाइन है, तो यहाँ से यहाँ तक भी क्या होगा, नाइन होगा। मैटर समझ आ रहा है? तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस को भी देता है। तो एक्स का जो वैल्यू होता है वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस दे रहा होता है, कहाँ से, वाई जेड प्लेन से। ये बात भी आप दिमाग में नोट कर लो, अगर कभी भी लैंग्वेज को अप एंड डाउन करेगा तो आपको ये बात समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे अब बात कर लेते हैं वाई का वैल्यू। ये एक्स को समझ में आ गया कि एक्स ये है और ये एग्जैक्टली यहाँ देखो एक्स का वैल्यू क्या होगा, यहाँ से लेंगे ना रीडिंग, ये एक्सिस यहाँ पे देखेंगे एक्स में वैल्यू कितना रीडिंग आ रहा है, तो जैसे मान लो कि फाइव होगा या एट होगा, कुछ भी होगा, तो एग्जैक्टली ये इधर माइनस में जाएगा तो माइनस फाइव होगा, और ये चीज जो डिस्टेंस देता है कहाँ से, ये जो वाई जेड प्लेन है वहां से डिस्टेंस देगा। सेम चीज अगर इधर भी होता, अगर यहाँ पे भी होता तो यही प्लेन से आके डिस्टेंस दे रहा होता। मैटर समझ आ रहा है क्या? चलो बहुत बढ़िया। उसके बाद अगर हम बात करें वाई का वैल्यू, सेकंड वैल्यू जो वाई है बेसिकली वो क्या है, वाई मेरा ये एक्सिस है, ये मेरा वाई है ना, तो सपोज मान लो ये पॉइंट मेरा यहाँ पे, यहाँ पे इस जगह पे पॉइंट है मेरा, ठीक है। तो ये पॉइंट अगर मेरा यहाँ पे है तो वाई का वैल्यू एग्जैक्टली क्या होगा, जितना यहाँ से यहाँ तक वैल्यू होगा, जितना यहाँ से यहाँ तक वैल्यू होगा वही तो होगा। अगर मैं इसको एकदम सीधा सीधा ऐसे रख दूं तो ये वैल्यू जितना होगा वही तो यहाँ से यहाँ तक भी होगा, होगा कि नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाई जो सेकंड वैल्यू होता है वो क्या दे रहा होता है, वो दे रहा होता है एक्स जेड प्लेन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ये बात समझ आ गया, एक्स जेड प्लेन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये बात भी आपको समझ आ गया, ठीक है।
अब ये जो तीसरा वैल्यू है, ये जो तीसरा वैल्यू है कितना, मान लो कुछ भी दिया रहेगा, ठीक है, जो भी दिया रहेगा, तो ये वैल्यू क्या देता है, ये वैल्यू देता है कि ये जो आपका एक्स वाई प्लेन है वहां से कितना ऊपर है। क्यों? क्योंकि ये जेड एक्सिस आपका ये ऊपर वाला है, तो यहां से यहां तक, ये मैं थोड़ा सा इसको ऐसे दिखाता हूँ, ठीक है। हाँ, अब देखो ये जितना होगा, ये जितना हाइट होगा उतना ही हाइट तो इसका भी होगा ना, उतना ही हाइट तो इसका भी होगा। ये हाइट आपको जितना दिख रहा है, ये हाइट जितना आपको यहाँ से यहाँ तक दिख रहा है वही हाइट तो होगा यहाँ से यहाँ तक। मैटर समझ आ रहा है? तो आप जेड का यहाँ से रीडिंग ले लो और वही रीडिंग आपका यहाँ पे है, बात समझ आ रहा है? तो हालांकि ये जेड का वैल्यू प्लस में होगा, एक्स का वैल्यू किस में होगा, एक्स का वैल्यू इसमें माइनस में होगा, और वाई का वैल्यू किस में होगा, तो वाई का वैल्यू इसमें प्लस में होगा। बात समझ आ रहा है क्या? तो ये बात है, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब जब भी कोई एक बोलेगा, अच्छा रूम को समझे क्या, रूम का जो आपका कॉर्नर होता है ना, बेसिकली कॉर्नर, कॉर्नर, उसके बाद फिर एक इधर, आप, आप अपना रूम देख लो, ठीक है, यहाँ पे आप रूम देख लो, रूम को इमेजिन करो, ये एक कॉर्नर लेके। रूम के केस में क्या होता है ना कि आप ये नीचे वाला नहीं समझ सकते, यहाँ पे अगर नीचे कोई पॉइंट ले लिया जाए तो, बात समझ रहे क्या, नीचे का कोई पॉइंट ले लिया जाए, राइट, ये दिक्कत होगा। हालांकि मैंने सिर्फ यहाँ पे ये एक्सिस सेट करा हुआ है, आप चाहो तो यही वाला चीज़ यहाँ पे भी लगा सकते हो और यहाँ से इधर भी लगा सकते हो। मैटर समझ आ रहा है? तो ये चीज़ आपको समझ में आने चाहिए कि एग्जैक्टली यहाँ पे क्या चल रहा है। तो रूम के केस में ये नीचे वाला, फिर ये दोनों साइड इधर समझना थोड़ा सा मुश्किल लगता है, तो मैंने इसीलिए ये चीज़ बताया और मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि ये बात आपको समझ में आ गया होगा बढ़िया तरीके से, राइट। तो चलो, अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट करके बताओ कि कैसा लगा ये वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब करना सो दैट कि ऐसे वीडियोस और भी मैं इस चैनल पर लेकर के आऊँ। नया चैनल है बट मैं इसमें बहुत सारी चीज़ लाने वाला हूँ। Okay, bye bye.